हेलो गाइस, इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से एक कैंपेन चलाया जा रहा है जिसका नाम है हर घर तिरंगा होगा। दोस्तों इसमें आप लोग को Indian flag दिया जाएगा, आपसे कोई भी शिपिंग चार्ज नहीं ली जाएगी। ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का आपको ये तिरंगा मिलेगा, Indian flag. दोस्तों इसकी लंबाई और चौड़ाई मैं आप लोगों को बता दूं, ट्वेंटी इंटू थर्टीन इंच का आपको ये तिरंगा मिलेगा। दोस्तों काफ़ी अच्छा है, मैंने काफ़ी जगह इसको सर्च किया, ऑफलाइन भी मैंने देखा तो यहाँ पे डेढ़ दो सौ रुपये का मिल रहा था। मैंने जब ऑनलाइन जाके फ्लिपकार्ट, अमेजॉन और काफ़ी सारी वेबसाइट में देखा, किसी में तीन सौ, किसी में चार सौ, कुछ इस तरीके से मिल रहा था। लेकिन दोस्तों गवर्नमेंट की तरफ से सभी लोगों को मिल रहा है पच्चीस रुपये का Indian flag. और दोस्तों ये पोस्ट ऑफिस के तरफ से आपको रिसीव होगा। तो यहाँ पर मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पे साइड में ऑन कर देता हूँ, आप लोग देख सकते हो। सबसे पहले मैं टेलीग्राम चैनल पे अपडेट करता हूँ जितने भी लूट ऑफर आते हैं। अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो वहाँ पे आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, वहीं पे आपको ये फ्लैग वाली भी लिंक मिल जाएगी। तो यहाँ पे मैंने दो तो कुछ डिटेल यहाँ पे फिल की है, वो आप लोग जान लीजिए। यहाँ पे order national flag twenty five rupees, free shipping, order only need. अगर आपको नीड है ऑर्डर की तभी बुक कीजिएगा, फर्जी में मत बुक करना। यहाँ पे आप लोगों को Indian post department official offer है दोस्तों, तो यहाँ पे आप लोग इस ऑफर का फ़ायदा उठा सकते हो। तो यहाँ पे आप लोगों को दो लिंक प्रोवाइड की जा रही है, जिसमें एक रजिस्टर लिंक है और दूसरी बाय लिंक है। दोस्तों ये ट्रिक के थ्रू ही आप लोग बुक कर पाओगे, क्योंकि फ़ोन में सही से वर्क नहीं कर रही वेबसाइट। अगर आप लोग लैपटॉप से करोगे तो एक मिनट के अंदर आप लोग बुक कर सकते हो, लेकिन फ़ोन से बुक करोगे तो आप लोग बुक नहीं कर सकते हो जब तक मैं आप लोग को ट्रिक नहीं बताऊंगा। अगर मेरी बताई हुई ट्रिक को आप लोग यूज़ करोगे तो आप लोग भी एक से दो मिनट के अंदर इस फ्लैग को बुक कर सकते हो। तो सबसे पहले आप लोग को क्या करना है वो जान लीजिए। यहाँ पे रजिस्टर जो लिंक है इसको कॉपी करना है और अपना कोई भी ब्राउज़र है उसमें जाके पेस्ट कर देना है। यहाँ पे मैं सिंपल सा पेस्ट करके आप लोग को दिखा देता हूँ किस तरीके से आप लोग को आईडी बनानी है और कैसे बुक करना है। एक एक चीज़ मैं आप लोग को बताऊंगा तो इसकी बिल्कुल भी वीडियो ना करना। यहाँ पे देख सकते हो वेबसाइट कभी कभी क्रैश भी हो जाती है, तो फिर से मैं जाऊँगा और यहाँ पे लिंक को पेस्ट करूँगा कुछ इस तरीके से। मैंने लिंक पेस्ट की दोस्तों, यहाँ पे वेबसाइट ओपन हो गई। यहाँ पे आपका नाम डालना है, लास्ट नेम डालना है, ईमेल आईडी डालना है, फ़ोन नंबर डालना है, पासवर्ड क्रिएट करना है, कंफर्म का पासवर्ड करना है और कैप्चा फिल कर देना है। उसके बाद में आप लोग को नीचे एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट योर अकाउंट, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका अकाउंट जो है वो क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद में आप लोग को यहाँ पे एक ऑप्शन मिला है लॉगिन का, तो लॉगिन पे क्लिक करना है। यहाँ पे मैंने लॉगिन पे क्लिक किया कुछ इस तरीके से आपके सामने लॉगिन प्रोसेस आ गया, जिसमें आपकी ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर मांगा जाएगा और पासवर्ड आपने जो बनाया है यहाँ पे कैप्चा, ये फिल करने के बाद में आप लॉगिन हो जाओगे। तो यहाँ पे मैं जल्दी से डिटेल फिल करके लॉगिन हो जाता हूँ। उसके आगे का प्रोसेस मैं आप लोगों को बताता हूँ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गाइस यहाँ पे मैं लॉगिन हो गया हूँ, साइड में आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से चल रहा है बैनर। तो यहाँ पे आप लोग को दिख रहा होगा काफ़ी सारे बैनर है, तो आप लोग को इसमें छेड़छाड़ बिल्कुल भी नहीं करनी है। यहाँ पे मैंने जो दूसरी लिंक प्रोवाइड की थी आप लोग को इस पर जाना है और उसके बाद में यहाँ पे कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में आप लोग को उसी ब्राउज़र पे आना है, नया टैब नहीं ओपन करना है, यहाँ पे सिंपल जाना है और उस लिंक को पेस्ट कर देना है। जैसे आप लोग ये प्रोसेस कंप्लीट करोगे तो दोस्तों थोड़ी सी वेबसाइट स्लो चलेगी, तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आप लोगों को। यहाँ पे मेरी भी वेबसाइट स्लो चल रही है क्योंकि दोस्तों ये वेबसाइट में ही थोड़ा सा बग है, क्योंकि काफ़ी लोग इस वेबसाइट में जा रहे हैं, ट्रैफिक ज़्यादा होने के कारण थोड़ी सी वेबसाइट स्लो चल रही है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा बाई करने के लिए। तो आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से आया। अगर आप लोग डायरेक्ट तिरंगा वाले बैनर पे क्लिक करोगे तो आप कभी ज़िंदगी में भी बुक नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों मैंने जैसे इस लिंक पे पेस्ट किया, उसके बाद में यहाँ पे डाला, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से आ गया। तो यहाँ पे कार्ड का ऑप्शन आ रहा है, कार्ड पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग कार्ड पे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से आ जाएगा, जिसमें आपसे बोला जा रहा है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ आपको पे करना है, आपको ये फ्लैग मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं व्यू कार्ड पे क्लिक करूँगा और जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके डिटेल खुल गई कि जिसमें से आपसे सिर्फ ट्वेंटी फाइव रुपीज़ लिया जाएगा, कोई शिपिंग चार्ज वगैरह नहीं लिया जाएगा। उसके बाद में अभी ये स्टॉक पे भी है, मतलब अभी ये उपलब्ध है, तो आप लोग बुक कर सकते हो। आप लोग एक दो तीन पाँच दस पंद्रह कितने भी बुक कर सकते हो। तो यहाँ प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करना है सिंपल सा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा कुछ इस तरीके से ओपन होगा। तो यहाँ पे दोस्तों वेट करते हैं, कभी कभी ये वेबसाइट बैक भी मार देगी, तो आप लोग को फिर से कार्ड पर क्लिक करना है, व्यू कार्ड पर क्लिक करना है और थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि वेबसाइट दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक होने के कारण स्लो चल रही है। तो यहाँ पे मैं फिर से प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करूँगा। अगर फिर से बैक होता है तो आप लोग फिर से वहाँ पे कर सकते हो। यहाँ पे मेरा नंबर आ गया है तो मैं वो हाइड कर दूँगा। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे नाम और नंबर वगैरह सब शो करेगा। तो यहाँ पे आप लोग को एक ऑप्शन दिख रहा है कंटिन्यू चेकआउट का, तो इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे मेरा एड्रेस ऑलरेडी पड़ा है, यहाँ पे मैं हाइड कर दूँगा। और अगर आपको न्यू एड्रेस डालना है, आपने ऑलरेडी डाल के रखा है, तो यहाँ पे आप लोग यहाँ पे देख सकते हो एक ऑप्शन दिख रहा है ऐड न्यू एड्रेस, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपके सामने डिटेल आ जाएगी, जिसमें आप लोग से दोस्तों यहाँ पे मांगा जा रहा है कि आप कहाँ के रहने वाले हो, आपका नाम क्या है, आपका phone number, pin code, locality, यहाँ पे सिटी, डिस्ट्रिक्ट, टाउन आप लोग डाल सकते हो, स्टेट डाल सकते हो, लैंडमार्क डाल सकते हो, अपार्ट अल्टरनेट नंबर यहाँ पे आपको डालना है और आपका फुल एड्रेस। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे सेव का ऑप्शन आएगा। सेव में क्लिक करने के बाद में आप लोग को कंटिन्यू कर देना है। यहाँ पे मैं आप मेरा एड्रेस ऑलरेडी फिल है तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट यहाँ पे एड्रेस को सिलेक्ट करूँगा और डिलीवरी हेयर पे क्लिक करूँगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। देख सकते हो आप लोग को सामने कुछ इस तरीके इंटरफेस है। पच्चीस रुपये यहाँ पे मुझसे पे करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पे कंटिन्यू चेकआउट पे मैं क्लिक करूँगा। जैसे मैं इस पर क्लिक किया तो आप लोग देख सकते हो पेमेंट गेटवे का ऑप्शन आ गया है। अगर आप लोग डेस्कटॉप मोड ऑन कर लोगे तो ज़्यादा इजी होगा, वरना आप लोग ऐसे भी कर सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग को ऊपर शो कर रहा है पेमेंट गेटवे, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। यहाँ पे आप लोग को लिख के आ रहा है पे यू पी जी, तो इस पर आप लोग को क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो थोड़ा सा लोडिंग लेगा, तो लोडिंग हो जाने देना है। और दोस्तों कभी-कभी ये एक मिनट ले सकता है, दो मिनट ले सकता है, आपको पेशेंस रखना है क्योंकि वेबसाइट थोड़ी स्लो चल रही है। और पचास हज़ार से ज़्यादा लोगों ने यहाँ से फ्लैग को बुक किया है। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरीके से आ गया है कंफर्म पेमेंट का। तो यहाँ पे मैं सिंपल से इस पर क्लिक करूँगा। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो एक नया रिडायरेक्ट करेगा पेमेंट मेथड पे, तो उसको हो जाने देना है। यहाँ पे मैं वेट करता हूँ।
तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आ गया। आप लोग credit card, debit card, wallet, net banking, UPI, Paytm किसी से भी कर सकते हो। तो ज़्यादातर लोग यूपीआई का यूज़ करते हैं, तो सिंपल से मैं यूपीआई पे क्लिक करूंगा और यूपीआई के थ्रू आप लोग भी पेमेंट कर सकते हो, किसी से भी कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो काफ़ी सारे आप लोग को ऑप्शन मिलेंगे। अगर आप में से इनमें किसी में भी यूपीआई नहीं तो आप लोग को एनी यूपीआई पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपनी यूपीआई आईडी डाल देनी है और जैसे यहाँ पे वेरीफाई करेंगे आप लोग को पेमेंट कर देना है, आपका यहाँ पे ऑर्डर सक्सेसफुल हो जाएगा। और दोस्तों ये 15 अगस्त के पहले आप लोग को रिसीव हो जाएगा। दोस्तों कुछ इस तरीके से आप लोग Indian flag को बुक कर सकते हो। तो दोस्तों I hope मैंने जो आपको जानकारी दी है आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो। और अगर आप लोगों को सक्सेसफुल तरीके से जो फ्लैग है वो बुक हो गया है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में फ्लैग नाम से कमेंट कर सकते हो। अगर आप लोगों का बुक नहीं हुआ, आपका कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझसे बात करके वहाँ पे मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। और टेलीग्राम को अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया वहाँ पे ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि वहाँ पे भी मैंने रिप्लाई करने का ऑप्शन इनेबल करके रखा है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो वहाँ पे आप लोग कमेंट करके मुझसे बात कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे।